मामू बपन अबने आपर जिलास बोल कियां त्या शाड खेल दिया है वैसल ने फैसल ने पांच छखे लगाया है जी मामू बबबन को 32 रन लिया है मामू बबबन सेकंड बोल करेंगे पहला बोल फैसल को डोट कर चुके हैं जी पांच हजार की बेस्ट अफ तरी है जी और फैसल ने पहली बोल डॉट करके दूसरी पे च्छका हसल किया जी फैसल ने अपना जिसम खोलना शुरू कर दिया जी मामू बपन तीसरा बोल करेंगे फैसल को बहुत अच्छे बेस्ट मैन है जी फैसल और फैसल ने ग्रॉंड शार्ड के लिया जी सिद्धी फिल्डर के हाथ पे सिर्फ सिंगल ही होगा जाना कुछ चाहेंगे आपना आपने पहला मैज लूज किया है दूसरे मैज में क्या आप ल curl के लिए तारुग ने शार के हिल डीया जी कैप्टन ने क्या फोटिया जी कैप्टन ने क्एडरोप किया जी तारिक नहीं जिंद्र की मिली तार्इक हो तारग बहुत अच्छे बैस्टमैन है जी मामू पपन चोथा बोल करेंगे फैसल को आये बोल करने के लिए फैसल में बिल्कुल बोलर के सामने शाड गेल दिया सिरफ सिंगल ही होगा बहुत नपी तूलिंग बोलिंग अब तक मामू की जानिब से चटर रही है जी मामू पन लास्ट बोल करेंगे पांच बोलों पर यारा रंस होचागे तारग आया है जी फेस करने के लिए तारग ने फिर उंचा शाड की लिए हवा बहुत तेचर यह नदीम के नीचे आ रहे हैं लेकिन नदीम अच्छी फिल्डिंग होगी नदीम की जानिब से दो रंस होगी ते बोल करने के लिए लूज बोल को फेसल ने नदीम को पहले आवर में जी उनतिस रं लगा था ओ इनसेड़ हो चुकी है लेकिन देखना पड़ेगा सिंगली होगा अब तारग फेस करेंगे जी नदीम को तारग ने भी नदीम को सीधा पद्रा कर दिया जी छे लगा के तीन सलसन लग गया जी नदीम को एक मरता फिर नदीम बोल करेंगे तारग डीजे को और शाड खेल दिया यह ओफसेट पे तीन रंस की काल लिया जी लेकिन बोल हो गया फिर भी तीन रंस बासानी जब तक सेम थ्रो करेंगे तीन रंस ले लिए जी पांच बोलों पे तईस रं ल में भी नदीम को 29 रं लग चुक है जी तीसरा और स्टार करेंगे जी मुसा तारिक को बोल करने के आ चुके हैं जी और तारिक ने शार खेल लिया जी लूस फिल्डर के हाथ में सिर्फ सिंगल ही होगा जी फैसल दूसरे बोल का फेस करेंगे मुसा बोलर है जी यह भी स्पि सिर्फटें लगा चुके हैं आए बोल करने के लिए क्या शार खेल दो है फिर फैसल ने चैरन सासल के लिए चैरे फैसल मुटा अओ बच गहीं जी फैसल इस बोल पर क्या करते हैं फैसल ने शार खेलिया है वैस्मनडा के सीधी आत पर लेकिन वेस्ट मंडारा बोल को मिस्स करके चार रंस करवा दी हैं जी फैसल ने शार मुसा का बीस प्यावर कम्प्रीट हो चुका है जी मामू बपन आ गई चोथा वर स्टार्ट करेंगे तारिक को बोल के ग्रोंड शार तारिक ने खेली मुसा बहुत तेज आ रहे हैं सिर्फ सिंगल मामू बपन जी बैस्ट मैं तो बहुत अच्छे हैं लेकिन बोलर में इतने खास नहीं हैं लेकिन फिर भी तीसरा बोल करेंगे फैसल को फैसल ने फिर फिलिक शाट छे रंस केल दिया जी क्या टामिंग किया जी फैसल ने फैसल की बैटिंग देखने जी यह उनके कैपन है जी जी यह बहुत मतासर हो रहे हैं यह व्यासल की बैटिंग से मामू बपन चोत्हा बोल करेंगे दो चक्के अब तक फैसल लगा चुके हैं जी आये मोड़ फुल टास्ट बोल यह भी फैसल कब छोड़ेंगे जी फैसल यह बोल छोड़ भी नहीं सकते थे लेकिन तीस्रा कि अप्रीज चुका भी हया च्छारमalay हुचके आये बोल करेंगे कि candidateبر कि है नdı फैसिया कि पहल गाय चाहень डिया च्छाहशने पौन उठेगा ते लगाक् dazu है मामूव पंपन को इधर प्षाबर जलमी और और क्वेटा एक रैडियर का भी मैच हो रहा है जिए कजावी स्टेटिंगे बिल्कु साथ ग्रोंडा जी पीसी असार लबाटरी राकिन इंडिंग स्टार्ट हो चुकिया जी स्नील यहिया बोल करेंगे मामो पपन को 95 रंस करें जी चेस 24 बोलों पर और पहली बोल पर भी बोल कर दिये माम टिकेस घुझे जी बोलाँ है एक यह ऑगी है टेसरे बोल के लिए कैपिटन को बोल करेंगे लिए जी स्नील जीए पुर्णांटर को मौकर नहीं मिला जी 4 रंस हासल कर लिया जी 95 का टार्गर चेस करनेने 24 बोलों पर जी 95 रंस चेस करने हैं अब तक तीन बोल बहुँ और सिर्फ सिंगल के लिए लिए खेल लिए जी चार बोलों पे जी सनील जया को साथ रंस हो चुका है 95 का टारगर गर्ना है जी साम की टीम ने देखें क्या करते हैं राशेद राशेद ने इन से डाज लगा दिया लेकिन केरी ने कर सके जी सिर्फ सिंगल होगा नाइंटी फाइफ का टार्गर चेस करना है जी सैम की टीम ने फैसल ने समय पे बहुत अच्छी बैटिंग ही है एफसी का लेके बहुत अच्छे प्लेयर है जी नो दस चकेल गाया है जी अब बागना शुरी किया है बोलर ने आये बोल करने के लिए सैम ने शाड के लिया देखना पड़ेगा जी दो रंस बासानी ले ले लेंगे जी राश्यद ऐसा कि जी नैंटी फाइफ का टार्गर बहुत बड़ा टार्गर था लेकिन ये मैज लूस जाते होगे जी ग्रॉन शाड राश्यद ने खेल दिया जी ये भी मैच चल तो रहा है लेकिन लूस हो बड़ेग्यों नादीम फेस करेंगे जी अब जीया केप्टन को और नदीम ने शाड खेल के छे रंस हासल किया जी नदीम ने नदीम ने पहला चगा अपनी लाइब में मैच पे लगाया जी ये केप्टन की टीम पहला मैच विन कर चुकिया जी जारीश जंस रेकर स्षिक की तीम को